दोस्तों, स्वागत है आपका एक और Unboxing वीडियो में। आज है मेरे पास boat की तरफ से आने वाले Airdopes 441 wireless earphones. ये अभी मेरे पास आए हैं, तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कैसे हैं ये earphones, क्या है इस ईयरफोन के बॉक्स कंटेंट्स और क्या है पूरी कहानी इन्हीं नए wireless earphones की जो कि boat की तरफ से आ रहे हैं। तो दोस्तों, स्वागत है आपका AlphaGadgetarian चैनल में। मेरा नाम है विशाख। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कैसा रहता है एक्सपीरियंस इन नए wireless earphones का। दोस्तों, ये है boAt Airdopes 441 का मेन केस, जिसमें सबसे ऊपर है इस ईयरफोन का पिक्चर, साथ ही लिखा है स्विफ्ट कनेक्टिविटी ब्लूटूथ 5.0, IPX7 का वाटर और स्वेट रेजिस्टेंस है। जब आप इसको कान में लगा के यूज़ करते हैं तो कभी मान लीजिए आपके पसीने से या कभी बारिश होने लगी, उसमें उस केस में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इस वजह से ये स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं। लेफ्ट साइड में है IWP technology, जो कि है instant wake and pair technology, जिसका मतलब जैसे ही आप एक बार कनेक्ट कर चुके हैं उसके बाद आपको जैसे ही आप लिड खोलेंगे अपने केस का, ये कनेक्ट हो जाएगा। वो सब जब हम earphones के अंदर चलेंगे तब वो सब देख लेंगे। और इधर लिखा हुआ है economically designed secure fit pure audio bliss. Boat तो क्लेम कर रहा है प्योर ऑडियो ब्लिस। चलिए अब इसको अनबॉक्स करके देखते हैं कैसा है इसका ऑडियो एक्सपीरियंस। दोस्तों, सबसे ऊपर रखा हुआ है boat का केस। इन earphones का जो मेन केस है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। इसको साइड में रखते हैं, देखते हैं बॉक्स में और क्या-क्या है। उसके अलावा बॉक्स के अंदर है कुछ पेपर वर्क, जिसमें सबसे पहले है user manual, जिसमें सब कुछ दिया हुआ है आपको कैसे इन earphones को यूज़ करना है और earphones के बारे में सारी डिटेल्स इसमें दी हुई हैं। आप कभी भी इसको रेफ़र कर सकते हैं। और उसके साथ है एक कैटलॉग, जिसमें सारे जो boat के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं और साथ ही साथ boat के और भी जो जो प्रोडक्ट्स आते हैं उनके बारे में दिया हुआ है। ये एक कैटलॉग है। और उसके अलावा है एक वारंटी कार्ड, 1 ईयर की वारंटी मिलती है आपको इन earphones के साथ। तो यही थे कुछ पेपर वर्क। और साथ ही ये भी दिया हुआ है, मुझे लग रहा है इसमें चार्जिंग के लिए केबल वगैरह होगा। उसके साथ आपको मिल जाता है कुछ मल्टीपल ईयर कैप्स। अगर इन केस आपका मेन ईयर कैप छोटा है या अगर खो गया है तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो earbuds का डिज़ाइन है उसको रिप्लेस करते हुए आपको ये भी एक मिलता है, ये एक्स्ट्रा पेयर ऑफ कवर्स हैं आपके earbuds के लिए। और उसके अलावा इस छोटे से केस में आता है एक टाइप सी पोर्ट, ये आपके केस के चार्जर के लिए है। चलिए दोस्तों, आप देखते हैं earbuds कैसे हैं। सबसे ऊपर केस में है boat की ब्रांडिंग, उसके साथ पीछे के तरफ है एक टाइप सी पोर्ट, जो मैंने अभी आपको टाइप सी केबल दिखाया जो हमें बॉक्स के अंदर एक छोटे बॉक्स में मिला, वो यहाँ पे लगा के हम चार्जिंग में कनेक्ट कर सकते हैं इसको अपने अडेप्टर से या लैपटॉप कंप्यूटर से। और सामने की तरफ है एक एलईडी लाइट। ये एलईडी लाइट है इस, इस केस के चार्जिंग को इंडिकेट करने के लिए। मैं आगे आपको बता दूंगा कि इसमें कैसे इंडिकेशन का क्या मतलब है, उसकी बात हम आगे कर लेंगे। सबसे पहले चलिए इसको ओपन करते हैं, देखते हैं बड्स कैसे हैं।
काफ़ी अच्छा एलईडी लाइट्स दिया है इन बड्स में boat ने। दोस्तों ये है earbuds, आपके हेल्प के लिए लेफ्ट वाले को लेफ्ट साइड में, राइट वाले को राइट साइड में रखा हुआ है पहले से इसमें। इन earbuds में ये हैं चार्जिंग पोर्ट्स, ये इस जगह से अटैच हो जाते हैं, जिसके वजह से जैसे ही आप अपने earphones को इनमें रखते हैं ये चार्ज होने स्टार्ट हो जाते हैं। केस में भी मैग्नेटिक हिंज दिया हुआ है और यहाँ पे भी मैग्नेट्स है, बस आपको यहाँ पे छोड़ना है और ये करेक्टली फिट हो जाते हैं केस के अंदर। इन earphones में ये है कैपेसिटिव टच, आपको जो भी ऑपरेशंस परफॉर्म करना है अपने ईयरफोन से वो इसको सिंगल या डबल या ट्रिपल टैप करके करना है या थोड़ी देर टैप किए रहना है, तब वो रेस्पेक्टिव ऑपरेशंस परफॉर्म होंगे। यहाँ पे है माइक्रोफोन, ये आप यूज़ कर सकते हैं जब आप बात कर रहे हैं या वॉइस रिकॉर्डिंग वगैरह अगर आप कर रहे हैं उस केस में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है ear cap, multiple ear caps दिए हुए हैं बॉक्स के अंदर भी, और यहाँ पे आर लिखा भी हुआ है इन केस अगर आपके पास चार्जर नहीं है तो आप समझ पाएंगे कि लेफ्ट कौन सा राइट कौन सा है। सेम चीज़ लेफ्ट वाले earbuds में भी है, यहाँ पे एल लिखा हुआ है इसमें लेफ्ट के लिए, ये ईयर कैप्स है, और यहाँ पे भी कैपेसिटिव टच आपको इससे ही परफॉर्म करना है और उसको सराउंड किए हुए है एलईडी लाइट्स। दोस्तों इन earphones को स्मार्टफोन से कनेक्ट करना भी बहुत आसान है। पहली बार जब आप कनेक्ट कर रहे हैं इन earphones को अपने फ़ोन से, आपको बस अपने फ़ोन पे ब्लूटूथ ऑन करना है और स्कैन करना है और earphones का लिड खोल देना है, जो ऊपर वाला जो ढक्कन है उसको खोल देना है। यहाँ आप देख सकते हैं ब्लूटूथ में डिस्कवर हो चुका है Airdopes 441। बस टैप कर देना है और ये earphones आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाएंगे। ये तो पहली बार करना है, उसके बाद जब भी आपको अपने earphones को कनेक्ट करना है अपने फ़ोन से, आपको बस लिड जो ऊपर वाला ढक्कन है अपने ईयरफोन का उसको खोल देना है और ब्लूटूथ ऑन कर देना है, आपके earphones अपने आप आपके डिवाइस से कनेक्ट हो जाएंगे। दोस्तों बात करें अगर इन earphones के स्पेसिफिकेशन की, तो ये जो आउटर केस है उसमें लगी है 500 हंड्रेड एम ए एच की बैटरी, जो कि एक सिंगल चार्ज पे 25 आवर्स की बैटरी बैकअप देती है। और जो earphones हैं उसमें लगा है 35 एम ए एच की दो बैटरी, जो कि अराउंड 5 आवर का प्लेबैक टाइम देती है। मतलब अगर आप इनको यूज़ करते हैं तो एक शॉट में आप 5 आवर्स तक यूज़ कर सकते हैं और फिर आपको चार्ज, मतलब फिर आपको रख देना होगा केस के अंदर। केस इसको max to max 4 times charge कर सकता है। जब ये ऐसे रखे हुए हैं और केस बंद है तो ये earphones एक्चुअल में चार्ज हो रहे हैं अंदर। जैसे ही पूरे चार्ज हो जाते हैं, ये जो एलईडी लाइट है ये ब्लिंक करना बंद कर देता है, मतलब ये जलना बंद हो जाता है। और ये जो एलईडी लाइट है इस केस पे, ये इस केस का चार्जिंग कितना चार्ज है इस केस में और चार्जिंग सिचुएशन कैसी है वो ये बताता है। अगर इसमें ब्लिंकिंग लाइट जल रहा है तब मतलब कौन सा लाइट जल रहा है ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर ब्लिंकिंग ब्लू है यहाँ पे लाइट, मतलब ब्लिंक कर रहा है ब्लू लाइट, मतलब बैटरी है 75 टू 100% के बीच में। अगर पर्पल लाइट ब्लिंक कर रहा है मतलब 35 टू 75% के बीच में है बैटरी। और अगर रेड लाइट ब्लिंक कर रहा है तो 35% से भी कम है बैटरी, मतलब 0 टू 35% के आसपास कहीं है। अगर सॉलिड ब्लू लाइट है मतलब ब्लू लाइट कांस्टेंट है, मतलब फुल चार्ज है केस में। और अगर लाइट बंद है इसका मतलब अभी सेविंग मोड में है केस, अंदर के जो earphones हैं उनमें भी चार्ज है, केस को चार्जिंग प्रोवाइड नहीं करना पड़ रहा है अभी earphones को, क्योंकि ईयरफोन भी फिर से चार्ज हो चुके हैं। दोस्तों इन earphones के रेंज की बात करते हैं, मतलब अगर आपके मोबाइल से ये कनेक्टेड है और आप कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं अपने फ़ोन में, तो कितने, मतलब कितने रेंज तक इनका कनेक्शन रहता है।
boat क्लेम करता है टेन मीटर्स तक, पर मैं अगर आपको मतलब अपने एक्सपीरियंस से बताऊं तो मेरे एक रूम के एक अगर एंड में अगर मैंने फ़ोन पे कुछ चालू करके रख दिया है तो दूसरे रूम के एंड पे जब मैं जाता हूँ तब कनेक्शन में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, अदरवाइज़ बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हो सकता है वो टेन मीटर ही हो, पर एक्सपीरियंशियली मैंने ये देखा। और boat क्लेम करता है स्पेसिफिकेशन में कि टेन मीटर्स तक का ब्लूटूथ रेंज रहता है जब ये आपके मोबाइल से ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्टेड रहता है। तो दोस्तों इन earphones के और भी ऑल्टरनेटिव कलर ऑप्शंस आते हैं, जैसे रेड, ब्लू, येलो और ये ब्लैक है। तो कई सारे ऑप्शन भी आपको मिल जाते हैं, आपको जो कलर सबसे ज़्यादा पसंद है आप वो कलर ले सकते हैं इन earphones का। दोस्तों अगर बात करें इन earphones के एक्सपीरियंस की, तो मेरा एक्सपीरियंस तो अच्छा रहा है अभी तक। अगर म्यूज़िक की बात करें, दोनों साइड्स के बड्स को टैप करके आप म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हैं। राइट ईयरबड को दो बार टैप करने से आप अपने प्लेलिस्ट के अगले ट्रैक पर चले जाते हैं, और अगर आपको वापस फिर से पिछले ट्रैक पे जाना है तो आपको लेफ्ट वाले ईयरबड को दो बार टैप करना है और आप पिछले वाले ट्रैक पे चले जाएंगे। दोनों में से किसी भी ईयरबड को अगर आप दो सेकंड तक प्रेस किए रहते हैं तो आपके फ़ोन पे वॉइस असिस्टेंट ऑन हो जाता है। तो ये भी अच्छा है, आप अपने earphones के थ्रू वॉइस असिस्टेंट को भी एक्सेस कर सकते हैं अपने फ़ोन में। और अगर आपको इंडिविजुअली दोनों earbuds में से किसी को ऑफ या ऑन करना है, मान लीजिए ऑन है आपको ऑफ करना है, तो बस उस ईयरबड को आपको पाँच सेकंड तक, फाइव सेकंड तक प्रेस किए रहना और वो ऑफ हो जाएंगे। और फिर से ऑन करना है तो फिर से फाइव सेकंड प्रेस किए रहिए, वो ऑन हो जाएंगे। हाई वॉल्यूम पे सुनते हैं या लो वॉल्यूम पे, साउंड कहीं डिस्टॉर्ट नहीं होता है, बेस काफ़ी अच्छे हैं और उसके अलावा मतलब एक बहुत ही अच्छा म्यूज़िक एक्सपीरियंस देता है ये ईयरफोन आपको। उसके साथ ही साथ जब आप इन earphones को कान में पहनते हैं, आपको बाहर की आवाज़ बिल्कुल कम हो जाती है आनी, और आपको बस वो क्लियरली सुनाई देता है जो ईयरफोन में चल रहा है। दोस्तों इन earphones की एक बात और जो मुझे बहुत अच्छी लगी वो ये कि इन earphones को जब आप कान में पहने रहते हो, जो भी ऑडियो म्यूज़िक आपके earphones में बज रहे हैं वो आपके अगल बगल के लोग को सुनाई नहीं देता। तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट लगा मुझे इन earphones का, क्योंकि मैं पर्सनली भी मुझे नहीं अच्छा लगता कि मेरे अगल बगल वाले लोगों को पता चले कि मैं कौन सा गाना सुन रहा हूँ तो या कौन सा म्यूज़िक या ऑडियो सुन रहा हूँ। उसके अलावा अगर फ़ोन पे बात करने का एक्सपीरियंस बताऊँ, जैसे मान लीजिए मैंने इन या आपने इन earphones को पहना हुआ है और आपको फ़ोन आया, तो आप तो सिंगल टैप से आप पिक या रिजेक्ट कर सकते हो, डबल टैप करते हो तो आप फ़ोन बिना उठाए डिनाई डिक्लाइन कर सकते हो। अगर मान लीजिए आप earphones के थ्रू किसी से बात कर रहे हैं फ़ोन पे, तो ऑडियो में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैंने ट्राई करके देख लिया है, बिल्कुल क्लियर ऑडियो सुनाई देती है दूसरे वाले बंदे को। लेकिन कभी-कभी ये कुछ लोग का कहना है जो उधर से बात कर रहे हैं कि अगल-बगल वाले लोगों की आवाज़ ज़्यादा सुनाई देती है। मतलब इन कंपैरिजन टू अगर आप एक वायर्ड ईयरफोन लगाते तो अगर कोई आपके बगल से बोलता है तो समझ में आ जाता है कि वो लोग थोड़े दूरी पे हैं, कितने दूरी पे हैं इसका भी अंदाज़ा लग जाता है। पर यहाँ पे जिस जिन लोगों से मैंने बात की उन लोग का ये कहना था, मतलब सबका ही नहीं पर कुछ लोगों का, कि लग रहा है जैसे मेरे अगल बगल ही सब लोग खड़े होके बोल रहे हैं। तो ये हो सकता है इसका एक एक डाउन साइड हो। मैंने पर्सनली ये चीज़ एक्सपीरियंस नहीं की, लेकिन जिन लोगों से मैंने बात किया उन लोगों उन लोग में से कुछ कुछ का ये कहना था। मुझे ऐसा लगा ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि इसके माइक्रोफोन यहाँ पे हैं। अगर आप वायर्ड ईयरफोन लगाते हैं तो माइक को आप या माइक जनरली इस एरिया पे होता है या आप मुंह के पास ला सकते हैं माइक को, जो वायर्ड ईयरफोन का माइक होता है। पर क्योंकि इसका माइक या माइक्रोफोन यहाँ पे है तो हो सकता है कि अगर आपके बगल से कोई बोले तो उसके मुंह से जितना डिस्टेंस है माइक का, आपका डिस्टेंस भी उतना ही है। हो सकता है इसीलिए लग रहा हो कि वो आपके बगल में है। अगर ये है तो ये थोड़ा सा डाउन साइड है, पर ठीक है, ये उतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं लगा मुझे पर्सनली, क्योंकि इसके बाकी सारे जो एक्सपीरियंस हैं और बाकी सारे जो चीज़ें हैं इस ईयरफोन से रिलेटेड वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। गेमिंग एक्सपीरियंस की भी बात कर लेते हैं दोस्तों। गेमिंग एक ऐसी चीज़ है ना, गेमिंग में अगर आपका साउंड क्वालिटी अच्छा है, मतलब साउंड एक्सपीरियंस अच्छा है, तो ओवरऑल गेमिंग एक्सपीरियंस ही बहुत अच्छा हो जाता है। तो गेमिंग के लिए जब मैंने इसको यूज़ किया तो मुझे समझ में आ रहा, क्योंकि बाहर की आवाज़ बहुत कम, बहुत ही ज़्यादा कम आती है। मुझे एक्चुअल में फील हो रहा था कि किस साइड से कौन आ रहा है। अगर कोई मान लीजिए कोई एनिमी या ओपोनेंट आपको अटैक कर रहा है राइट या लेफ्ट साइड से या पीछे से कहीं से भी, तो वो साउंड से आप जज कर सकते हो किधर से आ रहा है। दोस्तों मुझे जो चीज़ पसंद आई इन earphones से रिलेटेड वो ये है कि साउंड क्वालिटी, बेस वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से मेंटेन किया है और लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। मुझे ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी इन earphones की। दोस्तों एक और सवाल जो लोगों के दिमाग में रहता है कि ये earphones क्या कान से गिर सकते हैं? दोस्तों गिरने का सवाल नहीं उठता है क्योंकि ये आपके कानों को पूरी तरीके से लॉक कर लेते हैं। तो ऐसे में अगर आप रनिंग वगैरह भी अगर करते हैं ना तो इनके गिरने का चांसेस नहीं है। ये उसी तरीके से बनाए हुए हैं। अगर गिर गए तब तो प्रोडक्ट सेल ही नहीं होगा। कंपनियां इन चीज़ों का ध्यान रखती हैं कि आपके कान से ना गिरे, नहीं गिरते हैं ये। आप रनिंग, स्विमिंग कुछ भी आपको करना आप करके देख लीजिए। स्विमिंग से याद आया दोस्तों, इन earphones में है I P x seven का वाटर और स्वेट रेजिस्टेंस। तो अगर आप पानी में मान लीजिए बारिश हो रही है या स्विमिंग आप कर रहे हैं, या फिर अगर आपको मान लीजिए बहुत आपने वर्कआउट किया और आपको अगर स्वेटिंग हुआ उस एरिया में, तो इससे इन earphones को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है इन earphones का जो मुझे सच में लगा। दोस्तों अब बात करते हैं कॉन्स की। मुझे एक कॉन जो या एक प्रॉब्लम जो लगा वो ये था कि दोस्तों जो रिस्पॉन्स टाइम था इन earphones का वो मुझे थोड़ा डिलेड लगा, थोड़ा स्लो लगा। मतलब जब आप टैप करते हैं म्यूज़िक ऑन ऑफ करने के लिए या कॉल पिक या रिजेक्ट करने के लिए या और भी किसी पर्पज़ के लिए, तो जो भी रिस्पॉन्स है ना वो लगभग उसको होने में एक सेकेंड लग जाते हैं, एक से डेढ़ सेकेंड्स। मतलब आपने टैप किया और म्यूज़िक स्टॉप होने में हम चाहते हैं कि वो रियल टाइम हो, पर ठीक है एक सेकेंड भी उतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, पर ये एक कॉन में इसको डाला जा सकता है कि रिस्पॉन्स टाइम थोड़ा स्लो है। उसके अलावा एक और चीज़ जो मुझे थोड़ी प्रॉब्लमेटिक लगी personally on the basis of experience, कि अगर मान लीजिए आपने earphones लगाए हैं और आप म्यूज़िक सुन रहे हैं या किसी से बात कर रहे हैं, मान लीजिए आपको जो जैसे वो लगे हुए हैं उसको थोड़ा सा एडजस्ट करना है, मान लीजिए स्वेटिंग हुई है या बहुत देर से आप एक ही जगह पे लगा के रखे हैं, आपको एडजस्ट अगर आप करते हैं तो जनरली हम जिस तरीके से एडजस्ट करते हैं उसमें हमारा जो हमारी ये जो उंगली है ये बीच में ही पड़ती है डिवाइस के, मतलब ईयरफोन के।
बीच में तो कैपेसिटिव टच है, तो बीच में अगर आप उसको पकड़ के एडजस्ट करते हैं तो उससे चांस होता है कि आपका म्यूज़िक या तो स्टॉप हो जाएगा, अगर आप फ़ोन पर हैं तो फ़ोन डिस्कनेक्ट हो जाएगा, कट जाएगा, कॉल डिक्लाइन हो जाएगा। ये एक मुझे एक्सपीरियंशियली एक थोड़ा प्रॉब्लम लगा इस डिवाइस का कि एडजस्ट करने में, पर वो ठीक है, उसका सॉल्यूशन ये है कि आप वहाँ मत टच करिए, आप ऊपर से पकड़ के ही एडजस्ट करिए, वो वो उतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। पर हाँ, एक्सपीरियंशियली ये, क्योंकि मैंने मैं बहुत इंपॉर्टेंट और कई बार तो दोस्तों से भी बात कर रहा था, दो तीन बार हुआ मैं एडजस्ट करने गया और फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया, तो ये एक थोड़ा है, मतलब कौन में डाल सकते हैं इस चीज़ को भी। दोस्तों ये earphones जिस प्राइस पे आते हैं, अगर ये सब्सटैंशियल टाइम तक अच्छा परफॉर्मेंस, ऐसा ही परफॉर्मेंस दिखाते हैं तो, तो मैं, मैं तो कहूँगा आप बिल्कुल आप जा सकते हैं इन earphones के साथ। प्राइस की अगर बात करें तो वन ट्रिपल नाइन प्राइस है amazon पे इन earphones का फ़िलहाल। दोस्तों अगर आपको कभी कोई प्रॉब्लम होता है इन, इन earphones से रिलेटेड, तो पहली बात तो वन ईयर का वारंटी आपको मिलता है इन earphones के साथ। और उसके अलावा किस तरह का प्रॉब्लम हो के बारे में मैं बात कर रहा हूँ या आपको प्रॉब्लम हो सकता है, मान लीजिए दोनों earbuds में से एक ही ईयरबड काम कर रहा है, या फिर जो एलईडी लाइट है दोनों earphones में वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहे हैं या काम ही नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे सिचुएशन में आप दोनों earbuds को उसके केस में डालिए, केस को बंद करिए, फिर ओपन करिए और उसके बाद जो कैपेसिटिव टच वाला जो एरिया है दोनों बड्स का, उस पर साइमल्टेनियसली तीन बार टैप करिए, उसके बाद केस को बंद करके फिर ओपन करिए और उसके बाद earphones को लगा के ट्राई करिए, मतलब हाई चांस है कि earphones वापस काम करने लगेंगे। तो ये आप कर सकते हैं। वैसे वन ईयर की वारंटी तो आपको मिलती ही है इन earphones में। तो दोस्तों ये था boat Airdopes 441 का Unboxing वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं, सा-, साथ ही आपकी राय क्या है इन earphone से रिलेटेड वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों परिवार वालों के साथ। और अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो thank you guys, thank you so much for watching. अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.